जैने दोस्तों जैमा कल मैं आपका दोस्त बलीविट सिंग और स्वागत आपका श्यत्रपनेम के अगले वीडियो में दोस्तों आज आपके कई सारे सवालों के मैं जवाब देने का प्राइद न करूगा जो के रिलेटेड है मुद्गर से कि उसका साइस कैसा रहना उसका शे जिसके अंदर आपको हाथी की सुट की तरह इसका शेप आएंगा आप गुमस की तरह भी लगा सकते जो के गिरने के ओपर भी नहीं तूटिंगा सेकेंड जब आप इसको फकट रहे तो आपको नीचे से आपका हाथ पूरा यानि आपका हाथ पूरा यह उंगलियां पूरे जोइंट होंगे लेकिन उपर के उंगलिया बरोबर से जोइंट नेवेंगे यह क्यों नेवेंगे तब आपको एक्स्ट्रा ताखत लगाना पड़ता है जब आपको एक्स्ट्रा ताखत लगरी दोस्तों यानि उपर के हाथ में जब आपको पूरा से ग्रिप नहीं मिल रह मैं नहीं छोटा चकते ऊतना उचीज रखी का ते दोस्तों किसी को एक बार पकड़ लिए दस उसके कपड़े पढ़ जाएंगे लेकिन उन्हें आपको छोटा के भाग नहीं से किसी को अगर पकड़े तो इसलिए इसको यहां पर गृप छोटा आके मीचे से मोटा था एक यह यह इसका ओरिजिनल शेप बाद बाद की जो आनलाइन पर एमेजॉन पर मुद्गर मिलता है वो सीधा सीधा लंबे-लंबे हैंडी लाता है बस नीचे से राउंड कटा आयाता है जैसे के पहले कपड़े दोने का बैट याज क्रिकेट का बाट आता है वैसा उसका हैंडी ले ग्रिप ने बोलते हैं उसको मुद्गर के अंदर में ग्रिप रहता किस प्रकार का आपको ग्रिप वाना चाहिए देखे दोस्तों यह असली मुद्गर का शेप और ग्रिप सेकेंड रही बात इसको मेंटेन करने की देखे दोस्ता अपन इंसाने अगर आपन भूगे रहेंगे तो आपन कमजोर हैंगे ज्यादा बाड़ी के अंदर एक्टिविटी ने रहेंगी उसी प्रकार यह भी मुद्गर है इसको भी खाना खाना खिलाना जरूरी है इसके लि नीम के पतों के लड़ चेंज वाता तो उसके अंदर हल्दी डाल जीजिए छोड़ दीजिए रूम टेंपरेचर पर थंड़ा होने दीजिए उसके बाद यहां पर छोड़ कर यहां पर थोड़ा सा तेल डाल सकते हैं मीचे उसकी अच्छे से अच्छी मालिश करना ज्याद स्यादा जितना हो सके उतना कि पहले के जामाने में तो 200 मुद्गर कोलु के जो लकड़ी आती थी याने जो तेल निकालते रहते थे कोलु का वैल जो घूम कर तेल निकालता था उससे बनी जाती थी उस तेल अच्छे से पीके रहता था मैरे कई सारे याई से आज पहलां द देते तेल में भीगा देते अच्छे से जब कभी अभी पूजा रूम में जाते तो उपड़ से उसको तेल डालते रहेते ताकि वो उसका वजन और उसकी सर्विस अच्छी दे बहुत सीक्रेट बात है यह और बहुत ताहट वो मुद्गर को आप जैसे कि यह बनाए 15 किलो का ओडर कर रहे थे हमारे मित्र लेकिन यह 15 से ज्यादा एक बाद दोस्तों अगर आप हमारों कभी भी ऑडर कर रहे यानि आप पांच किलो का ओडर कर रहे तो उसका आपको साथ क किलो 8 किलो 6 किलो ऐसा यान एक्स्ट्रावेट मिलेंगा क्यों कि कच्छी लगड़ी रहती हमेशा फ्रेश मुद्गर रहता तो इसका वजन कम होना स्वाभाविक है इसलिए मैं ज्यादा वेट देता हूं कि क्योंकि कलके दिन आप यह नहीं बोलना है कि हम पांच किलो का ओ और जाया है यह बबल की लखली और नीम की लख्ली ही controll शी लख रिक्र कि लेकिन कई सारे राज्यों में शीचाम मैंड बैंड बैंड है याज आज effectively बहुंड़ कर मुद्गर बेचा जा रहा है वाभी कलर करें पॉलिश करके पीओ लाया कर दिखने में तो जो आच्छ ह दो ही इस्ते हमाल नहां नहीं दो फिसे अच्छी लगड़े शिशयम की लेकिन कई सारे राज्जियों में शीशंम बैंड है जैसे चंदन मैंड यह वैसे शिशं मैंड है आज अमेज़ान पर शीशयम बलकर मुदगर बेचा जा रहे शीशम की लगड़ी बलकर मुदगर हमारा मुद्गर इतने में इतने दिन में खतम खराब हो गया इतने दिन में अंदर से लखड़ी सड़ गई कौन सी लखड़ी यूज करते हो लोग पता नहीं अपने को उनका बैक्रांड जो वो लोग करते हैं ना उनों कभी दंगल के अंदर कदम रहें लाल मट्टी में कभी कदम ने रहें ना ही उन्होंनों शायद कभी लंगोट पहना है बस निकल गए पैसा कमाने इंडिया में अगर सबसे कोई सस्ता मुद्गर बिचते हैं तो श्रिफ आप कि ऑर क्राइक साने एकद्व साहिए के दोस्तों कि इसके अपर पियो पी नहीं है इसके अपर की पिडिन निये इसके पर स्के पाशनिये ऐसा कोई रषह निये जो लखड़ को पकड़ कर एक प्योर मुद्गर इसको लगाना है अब सिरफ तेल क्रैक शाते थोड़ा सा सच पर फिविकल लगा लिजिए उसके बाद में उसकी फिविकल सुखने के बाद उसके अच्छे से मालिश कीजिए उसको खना खिलाते जागे उन्हें ताखत वर बनीगा जब आप अपनी डाइट के अपर ध्यान देना आपको जरूरी है कम से कम कम से कम बता रहा हूं मैं कम से क कम 15 साल ऐने आपको एक अच्छे महितर के भाति आपको बूड़ा मेंगे बीसाक धेंगा आपके बच्चें के बच्चों को भी नहीं सर्विस अच्छा से एंगा रहीगा रहीए बात रहीचें की जो रोगी है उन्हों हमारे पास से कि शेत्रिया प्रड़म करने के बाद उनको लाप पहुंच रहा बहुत सारा किसी का शोल्डर खराब हो गया तो शोल्डर अच्छा होगा किसी का डियबेटीस अच्छा होगा किसी का ब्लड पेशर एकदम कंड्रोल में गया कोई कोई मही का माईगरेंट प्रब्लम 5 गंटे अगों की भी आपको हिल्त बनाना है बहुत जरुची चीज़े और जैसे कि देखिए दोस्तों यह जो समतोला है जो अगस्त जैसे कि समतोला है जीकि इसके अंदर भी क्राग है इसको फेविक लागा के जोइंट हो जाता है ने यहां पर और यहां पर तेल नहीं लगा नाय कूँ तेल की मालिश करना ही करना है जो वहां हमसे समतोला लिये जो भाय उमसे लिया उन्हों भी लागा के देख सकते हैंसको अधियन रखेंद दोसो ध्यान रखें, दोस्तों, मुद्गर, या सम्तोला या कुछ और के ऊपर, पेंट या पॉलिश ने रहे ना, अगर आपके इधर ग्रिप में भी फेंट आ रहा हूं, वोग चिकना करके दे रहे, यहां पर भी अगर चिकना आ रहा, स्लिपों के गिड़ सकता है, आपका मुद् वूर जाए लेंगे को ब्लेम करेंगे कि फूर लेता क्या आंनलाइन वाला लेता क्या इस आइक ते सर्टिफिकेट है कि उसके पास कर विप्सक्राश या या स्पॉर्ट्स वाला है शीशम का मुध्गर है अविले बल ये प्राइस है कि हमको तो ऐसे भी सुनने में आया कि हर्यानिया में कोई भाई हमसे मुद्गर खरीदें उनको 20 किलो का मुद्गर कोई भाई साब 10,000 रुप में बले इसका रेट बहुत कम रहता दोस्तों बस आपके अंदर वहम डाल डाले कि यह रह रह और नहीं मिलता मुश्किल से ऐसा वैसा कुछ भी नहीं नीम और बबुल का मुद्गर आपको कभी भी मिल जेंगा कॉलिटी वह इच रह थी पचास साल मिनिमम गारेंटी लेकिन उसको आप मेंटेन करना तेल और हल्दी लगा कर तो दोस्तों अगर कभी क्रैक आजारा आपको सुई लीजे लगाईए इसके अंदर सुईंट को डुबाकर इसके अंदर फिविकल लगाईए मजबुत हो जाएंगा उसके बाद ही इसक अब निखर के आता है जो हमसे ले रहे मुद्गर उनके लिए खास मेसेच मुद्गर जब आपके घर को आ रहा है आने के बाद आप इसको इमेरिटली और लगा सकते हैं ऐसा ने की इतने दिन रखना है इतने दिन लगाना है इतने दिन के अब्याद खुरू करेंगा यह जिन को यह हमिए लेगरा मैं लिंक शेर कर देता हूं हो तो निषर कर दिश्रिप्षण में लिक्सिशिएर प्र內 Enjoy इसको सरी रूख कर यह ऊछिस इसको रोकिए सकानी इसको दो बैलेंस कमी कॉशिष किए यह मातनी चार-पंस दिन में एक हफते के अंदर आपके हाथों में ताक्त आ जाएंगी कि आप इसको उठाके घूमा सके अगर आपको हेवी लग रहा तो आप बोलेंगे कि बलविर भाई हमारों को 10 किलो का मुद्गर कम पड़ रहा है 15 का बेजो 20 का बेजो यह शर्तिया बात है उम्मिद करता हूं दोस्तों आपके कई सारे सवाल का मैं जवाब देने का प्रायद में करा अगर आपको और भी कुछ सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आप आपके सवाल दाली या मेरे पर्सनल नमर पर आप मुझे मेसेज कर सकते हैं हमसे वाट्सप पर जुड़ सकते हैं हम चाहते हैं कि देश में कोई भी कमजोर ने रहना हरुकी ताखतवर और बलवन निरोगी रहना बहुत जल्दी मिलिंगे अगले व